आप सभी दर्शकों का स्वागत। मैं शंकर कुमार, इतिहास विभाग, हिंदू कॉलेज, दिल्ली विश्वविद्यालय में पढ़ाता हूं और आज CEC Gurukul लेक्चर्स के जिस विषय पर हम यह परिचर्चा करेंगे वह रेनेसां का है, जिसे पुनर्जागरण के तौर पर भी हम जानते हैं, और उसके जिस पक्ष पर यह वार्ता होगी वह उसका Historiography है। और Historiography मतलब इतिहास लेखन में पुनर्जागरण को किस तरीके से लिखा और समझा गया है अलग-अलग कालखंडों में। तो हमारी पहली कोशिश यह होगी कि रेनेसां को उसके मूल स्वरूप में जाने, और जैसा कि इतिहास में अक्सरहा होता है कि अलग-अलग कालखंड में भविष्य में, यानी जिस रेनेसां की हम बात कर रहे हैं पंद्रहवीं शताब्दी, सोलहवीं शताब्दी यूरोप के संदर्भ में, उसके बाद के काल में सत्रहवीं शताब्दी में, अठारहवीं शताब्दी में, वर्तमान में उसी रेनेसां को किस तौर पर देखा और समझा गया है। तो जैसा कि आप बाकी सभी इतिहास के विषयों में समझते होंगे कि जब इतिहास लेखन होता है तो समय के अनुरूप दृष्टिकोण बदलता रहता है, नए फैक्ट्स आते रहते हैं और उसके आधार पर जो हमारी समझ है रेनेसां की, उसकी पुनर्रचना भी होती रहती है और उसमें सुधार या उसमें जो भी संभव परिवर्तन होता है वह होता रहता है। तो आज मूलतः इतिहास लेखन के दृष्टिकोण से जो पुनर्जागरण को समझने की कोशिश की गई है उसके ऊपर यह चर्चा है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको कहा कि सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि इसके मूल स्वरूप और चरित्र में जो कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं या जो इंपॉर्टेंट कंटेंट है जिसके ऊपर यह परिचर्चा होती रहती है, उसको समझना भी उतना ही महत्वपूर्ण है। तो इसलिए जैसा कि आप अपने स्लाइड पर देख सकते हैं, we have discussed some preliminary points related to Renaissance.
और उसमें मैंने चार बिंदुओं को अंकित किया है: cultural efflorescence, time, Italian city states and rebirth of the civilization of antiquity. तो यहां कल्चरल इफ्लोरेसेंस का जो तात्पर्य है वह यह है कि अगर हम रेनेसां को समझना चाहते हैं, पुनर्जागरण को समझना चाहते हैं, तो वह मूलतः सांस्कृतिक एक उसका उसका पक्ष है और सांस्कृतिक ही आप कह सकते हैं इसका परिसीमन भी है। और यह पूरा परिवर्तन जो सोलहवीं शताब्दी में या पंद्रहवीं शताब्दी के अंतिम के भाग में, जो second half of fifteenth century and first half of sixteen century, ये जो टाइम है इसका 1450 से 1550 का, उसके जो कल्चरल एस्पेक्ट्स हैं, जो परिवर्तन के कल्चरल एस्पेक्ट्स हैं, सांस्कृतिक जो पहलू हैं, वही उसी का आकलन हम करते हैं रेनेसां के तहत। तो रेनेसां में जो परिवर्तन लाए जा रहे थे रेनेसां काल में, या पुनर्जागरण के परिवर्तन, पुनर्, पुनर्जागरण से जो पक्ष परिवर्तित हो रहा था, जहां नए दृष्टिकोण और समझ बन रही थी, वह मूलतः सांस्कृतिक है। तो इसे अर्थव्यवस्था, समाज या धर्म के दृष्टिकोण से देखना, हालांकि ऐसा माना जाता है कि रेनेसां के आने के पश्चात जो आधुनिकता है लगभग उसकी शुरुआत हो चुकी थी और इस उसकी शुरुआत यूरोप में ही हुई थी। तो आप कह सकते हैं कि रेनेसां को एक ट्रिगर पॉइंट माना जाता है मॉडर्निटी की शुरुआत करने की, आधुनिकता की शुरुआत करने का एक बिंदु माना जाता है रेनेसां को, पुनर्जागरण को। तो वैसे दृष्टिकोण से कई बार हम यह गलती कर बैठते हैं कि जो अर्थव्यवस्था में आ रहे समानांतर परिवर्तन हैं या समाज में आ रहे समानांतर परिवर्तन हैं, धर्म में आ रहे समानांतर परिवर्तन हैं, और वो हो रहे थे यूरोप में सिक्सटीन सेंचुरी यूरोप में, सोलहवीं शताब्दी यूरोप में, सत्रहवीं शताब्दी यूरोप में आप रिफॉर्मेशन देख सकते हैं, आप जिसे हम धर्म सुधार आंदोलन कहते हैं क्रिश्चियनिटी के अंदर प्रोटेस्टेंटिज्म का राइज हुआ, उसके बाद कमर्शियल रिवॉल्यूशन भी हमें देखने को मिलता है, प्राइस रिवॉल्यूशन देखने को मिलता है, बाद में जाकर इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन देखने को मिलता है, साइंटिफिक रिवॉल्यूशन देखने को मिलता है। लेकिन अगर हम पुनर्जागरण को इन सारे आयामों में भी स्ट्रेच कर दें, उसका फैलाव उतना बढ़ा दें, तो यह अपने आप में एक मीनिंगलेस एक्सरसाइज हो जाता है। तो अगर आ, हमें पुनर्जागरण को समझना है तो एक सीमित दायरा है उसका, और वह है कल्चर का, वह है सांस्कृतिक भव्यता का, सांस्कृतिक तौर पर कैसे नई सोच एक बनती जा रही थी, एक न्यू वे ऑफ लाइफ बनता जा रहा था, एक नया फैशन बनता जा रहा था, एक सुंदरता की नई परिभाषा दी जा रही थी, मनुष्य को केंद्र में रखा जा रहा था, जिसे हम ह्यूमनिज्म के नाम पर जान, नाम से जानते हैं। और आगे हम देखेंगे कि कैसे इसका भी, रेनेसां का भी परिसीमन केवल ह्यूमनिज्म में कर कर देखना शायद सही नहीं होगा, क्योंकि अगर हम पुनर्जागरण को देखें तो उसके और भी कई स्रोत थे जिससे वो इंस्पायर हो रहा था, तो उसकी चर्चा हम लोग आगे करेंगे। टाइम का मैंने आपको बता दिया, जो दूसरा पहलू है प्रिलिमिनरी पॉइंट्स का आपके स्लाइड पर, वो तो लगभग इसमें सहमति है कि पंद्रहवीं शताब्दी के सेकेंड हाफ में और सोलहवीं शताब्दी के फर्स्ट हाफ में जो इटालियन सिटी स्टेट्स में परिवर्तन हो रहे थे सांस्कृतिक दृष्टिकोण से, उसे ही हम रेनेसां की संज्ञा देते हैं या पुनर्जागरण की संज्ञा देते हैं। अब इटालियन सिटी स्टेट्स को थोड़ा समझना महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर यूरोप की राजनीतिक व्यवस्था को देखें विस्तृत तौर पर इस कालखंड में, तो बाकी ज्यादा जगहों पर या तो हमें जो पेपल चर्च है, वेनिस से गवर्न होता हुआ जो चर्च है, वह काफी महत्वपूर्ण था। उसका नियंत्रण मनुष्य के सामाजिक जीवन में और सांस्कृतिक जीवन में काफी था, और साथ-साथ यह समय था राजवंशी व्यवस्था के आने का, तो मोनार्किकल सिस्टम जिसे हम कहते हैं, वह भी यूरोप के ज्यादा हिस्सों में व्याप्त था। परंतु यह जो मोनार्किकल सिस्टम है, जो कि बाद में जाकर जिसे हम एब्सोल्यूटिस्ट मोनार्की के तौर पर समझते हैं सोलहवीं शताब्दी और सत्रहवीं शताब्दी में, वह स्थिति संभवतः अभी यहां नहीं थी। और लेकिन इटली थोड़ा इससे भिन्न था, क्योंकि यहां मोनार्की से इतर, मोनार्की से हटकर या जो राजवंशीय व्यवस्था है उससे हटकर यहां सिटी स्टेट्स जैसी व्यवस्थाएं थी। तो सिटी स्टेट्स का मतलब जैसे वेनिस है या अदर सिटीज हैं यूरोप के, उसके इर्द गिर्द और उसके आसपास के जो इलाके हैं वो सिटी एडमिनिस्ट्रेशन के ही नाम पर गवर्न हो रही थी। और एक बड़ा कोई एम्पायर लाइक स्ट्रक्चर या कोई जो बड़े क्षेत्र पर एक एक शासक का शासन नहीं था। और सिटी स्टेट्स जो थे उसमें आप मान सकते हैं कि जो आबो हवा है संस्कृति की, वो काफी अर्बनाइज्ड था, यानी अर्बन सेंटर्स, अर्बन सेंसिबिलिटीज, जो शहरी संवेदनाएं हैं वो ज्यादा व्याप्त थीं। और जो मर्चेंट्स हैं, जो व्यापारी हैं या जो अन्य कामकाज करने वाले लोग हैं, तो उन लोगों की अपनी पहचान भी एक बनती जा रही थी इन सिटी स्टेट्स के तौर पर, इन सिटी स्टेट्स के निवासी होने के तौर पर। तो आप कह सकते हैं कि एक बड़े भूखंड में एक राजनीतिक व्यवस्था न होकर छोटी छोटी राजनीतिक व्यवस्थाएं सिटी स्टेट्स में व्याप्त थीं इटली में इस समय, और इसका कहीं ना कहीं जुड़ाव है एक जो एलिमेंट ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस है, प्रतिस्पर्धा है। और हम देखेंगे आगे कि कैसे ये जो प्रतिस्पर्धा की संस्कृति है, उसकी जो संवेदना है, वो भी काफी हद तक रेनेसां को डिफाइन कर रही थी, या और और इसका जन्म सिटी स्टेट्स में ही हो सकता था। मैं आपको भारतीय दृष्टिकोण से भी, भारतीय प्राचीन भारतीय इतिहास के संदर्भ से भी इस बात को आगे उद्धृत करने की कोशिश करूंगा कि कैसे जब हम अर्बनाइजेशन या खास कर कर अर्बनिज्म की बात करते हैं, केवल शहरी शहरीकरण की बात न, न करें, लेकिन उसके जो कल्चरल एस्पेक्ट, शहरी होने का जो सांस्कृतिक पहलू है उसकी बात करें, तो आप पाएंगे कि प्राचीन भारत में भी हमें इस तरह के उदाहरण मिलते हैं जहां की दो शहर एक दूसरे से अपने आप को सांस्कृतिक रूप से ज्यादा वैभवशाली बनाने की कोशिश में जुटे हुए थे और वह चाहते थे कि उक्त शहर दूसरे शहर से या पास के शहर से ज्यादा उसकी ख्याति हो। तो ख्याति पाना यह भी एक एक इंटीग्रल एलिमेंट हो जाता है किसी शहरी व्यवस्था का। और उसका एक एक रूप अगर आप वर्तमान में देखने की कोशिश करें तो शहर में रह रहे लोग, चाहे यूरोप में अभी भी आप देख लीजिए सॉकर की जो प्रीमियम प्रीमियर लीग टूर्नामेंट्स हैं, या India में भी जो आईपीएल टूर्नामेंट्स हैं, उसमें भी आप देखेंगे कि शहर केंद्र में रहता है। हालांकि उसमें कॉस्मोपॉलिटनिज्म है, वो, वो उसके खिलाड़ी उसी शहर के संभवतः नहीं होते हैं, वो कहीं से भी आ सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं एक बैज ऑफ ऑनर जो जिसको जिसको कहते हैं वो उस शहर से जुड़ जाता है। और इसी के लिए आप पाते हैं कि चेन्नई सुपर किंग्स है या बैंगलोर की टीम है या दिल्ली की टीम है या मुंबई की टीम है, और उसमें अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी भी हैं, भारतीय खिलाड़ी भी हैं, और वो सभी उस उस उक्त शहर को एक पहचान देते हैं। और यह पहचान जो व्यक्तिगत खिलाड़ियों की जो उत्कृष्टता है वह कहीं ना कहीं उस शहर की शहर के वैभव को स्ट्रेंथन करता है, उस, उसमें रब इन करता है। तो ये ये कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि ये पहले से अर्बनाइजेशन या अर्बनिज्म का एक इंटीग्रल हिस्सा रहा है। तो इस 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 दृष्टिकोण से जो इटालियन सिटी स्टेट्स में इसकी जो उत्पत्ति हुई रेनेसां की, पुनर्जागरण की, वह महत्वपूर्ण है कि शहरी व्यवस्था में ही इस प्रकार की सांस्कृतिक संवेदना विकसित हो सकती थी। इसके बाद जो अगला पॉइंट जो मैंने स्लाइड में रखा है वो है rebirth of civilization of antiquity. यहां एंटिक्विटी का मतलब है जो क्लासिकल पीरियड है ग्रीक और रोमन History का, जो प्लेटो का समय है या अरिस्टोटल का समय है, जहां जिस समय ग्रीको ग्रीक व्यवस्था या रोमन साम्राज्य जो अपने आप को काफी जो उत्कृष्ट काल रहा है, स्वर्णिम युग रहा है उनका, और इसकी परिकल्पना पहले भी लोगों ने की थी। रेनेसां के समय में निश्चित रूप से एक नए दृष्टिकोण और जोश और नए परिप्रेक्ष्य में एंटिक्विटी को पढ़ने की कोशिश की गई थी, परंतु हम यह नहीं कह सकते कि जो उसके पहले का काल है, जिसे हम मध्यकाल के नाम से जानते हैं, यूरोपीय मध्यकाल के नाम से जानते हैं, तो ऐसा नहीं है कि मध्यकाल में एंटिक्विटी की जो ट्रेटाइजेस हैं, उसके जो ग्रंथ हैं या जो उसकी उत्कृष्टता है उसे पूरी तरह से नजरअंदाज किया जाता था, तो ऐसा नहीं है। और हाल के जो रिसर्चेज हैं वो इस बात को और भी ज्यादा उद्धृत करते हैं और हम इसके बारे में आगे चर्चा करेंगे कि कैसे एंटिक्विटी को पुनर्जन्म देने की कोशिश की गई और ऐसा एक एक अटेम्प्ट लिया गया कि जो एंटिक्विटी की जो उत्कृष्टताएं हैं, चाहे वो साहित्यिक उत्कृष्टता हो, चाहे शिल्पकारी की उत्कृष्टता हो, पेंटिंग्स की उत्कृष्टता हो या भवन निर्माण की उत्कृष्टता हो, तो उसे कहीं ना कहीं रिवाइव किया जाए, उसका उस, उसका पुनर्जन्म किया जाए। और इसी इसी कोशिश के कारण इसका नाम ही हम पुनर्जागरण रखते हैं या रेनेसां रखते हैं। तो ये मूल कुछ प्रिलिमिनरी पॉइंट्स हैं जिसको समझने के पश्चात हम इसको जानने की कोशिश करेंगे इसके इतिहास लेखन की तरफ ध्यान देकर। और इसके अलावा जो कुछ और जो बिंदु हैं जिसे हम कह सकते हैं कि रेनेसां के लिए वो केंद्र बिंदु हैं, रेनेसां के इर्द गिर्द जो भी हमारी समझ बनती है उसके केंद्र में ये सारी बातें हैं जिसका जिक्र मैंने आपके साथ किया। और इसके अलावा यह भी जानना महत्वपूर्ण है कि it is one of the self conscious movements. और सेल्फ कॉन्शियस मूवमेंट्स का क्या होता है और इसका यहां तात्पर्य क्या है, मैं एक उदाहरण से इसको आपके समक्ष रखने की कोशिश करता हूं। अठारह का की जो क्रांति थी भारतीय इतिहास में, आधुनिक भारतीय इतिहास में, उसे भी हम जानते और समझते हैं। आज के दिन हम उसे भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का पहला बिगुल मानते हैं कि ये this was the first war of Indian independence, first struggle for Indian independence, यानी कि भारतीय स्वाधीनता आंदोलन की शुरुआत अठारह सौ सत्तावन से हुई है। यह हम आज जानते हैं, यह हम आज उसका आकलन करते हैं। परंतु जो उसके जो इसके पार्टिसिपेंट्स थे, जो इसके हीरोज थे अठारह सौ सत्तावन में, उन्हें नहीं पता था। They were not conscious of this fact that they are fighting a war of independence and they are the first to do so. तो उन्हें खुद इस बात की चेतना नहीं थी, आत्मचेतना नहीं थी कि वो क्या करने जा रहे हैं और कितना बड़ा काम करने जा रहे हैं। तो यह भविष्य ने तय किया कि वह काम कितना बड़ा था। जब उसे किया जा रहा था तब संभवतः उसका दायरा उतना बड़ा नहीं था। यह तो ऐसा हुआ कि उसके पश्चात नब्बे वर्षों के पश्चात उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें आजादी मिल गई और अब हम देखते हैं कि जो उसकी संवेदनाएं थी अठारह सौ सत्तावन की, वो धीरे धीरे प्रगाढ़ होती गई और उसी पर, उसी मेमोरी के ऊपर बिल्ड कर कर, उसी डिजायर के ऊपर बिल्ड कर कर एक बड़ा आंदोलन तैयार किया गया स्वाधीनता का। परंतु जो इसके पार्टिसिपेंट्स थे वो इस अपने इनॉर्मिटी ऑफ कॉन्सिक्वेंस से वो वाकिफ नहीं थे। और इसका मतलब कि अठारह सौ सत्तावन को हम यह नहीं कह सकते हैं कि it was a self conscious movement, लेकिन कई ऐसे कई ऐसी क्रांतियां हैं इतिहास में जहां जो क्रांतिकारी होते हैं, जो उसके पार्टिसिपेंट्स होते हैं, उन्हें पता होता है, वो जानते हैं और यह जानकर उसमें पार्टिसिपेट करते हैं कि वो एक बड़े बदलाव के लिए अपना योगदान दे रहे हैं। जैसे फ्रांसीसी क्रांति को ही लें 1789 की, तो उसमें जो भी क्रांतिकारी इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे, अगर उस उस समय के समकालीन साहित्य को आप देखें या उनके पैम्फलेट्स को देखें, तो वो कह रहे थे कि वो क्या चाहते हैं। वो लिबर्टी को डिफाइन कर रहे थे, वो नेशनैलिटी को डिफाइन कर रहे थे, वो सिटीजनशिप को डिफाइन कर रहे थे, वो रिपब्लिक को डिफाइन कर रहे थे, वो ह्यूमन राइट्स को डिफाइन कर रहे थे। और उसी संदर्भ में वो कई बातें लिख भी रहे थे और परिवर्तन करने की कोशिश भी कर रहे थे राजनीतिक रूप से।
तो यहां आप कह सकते हैं कि 1789 also was a was an example of self conscious movement. Similarly जो पुनर्जागरण है वह भी आत्मचेतना जो पुनर्जागरण की है वह लोगों में थी। Renaissance के जो जितने बड़े पेंटर्स हैं या स्कल्पचरर्स हैं, शिल्पकार हैं या जो आर्किटेक्ट्स हैं, अक्सर हाँ वो पॉलीमाथ्स हुआ करते थे। वो केवल एक चीज में उनकी उनकी विधा नहीं होती थी, वो कई कई विधाओं में बिल्कुल उत्कृष्ट होते थे। चाहे आप मिचेलेंजेलो को ले लें, लियोनार्डो डा विंची को ले लें, तो वो इंजीनियर भी थे, वो मेडिसिन की भी जानकारी रखते थे, वो पेंटिंग भी करते थे, थोड़ा आर्किटेक्चर के बारे में भी जानते थे, लिटरेचर में भी इंटरेस्ट था। तो इस तरह के लोग मिलकर इस आंदोलन को जन्म दे रहे हैं और उन्हें आत्मचेतना है कि वो क्या करने जा रहे हैं और कैसे उनके जो भी कार्य हैं वो पूरे विश्व को या संस्कृति को पुनः परिभाषित कर देगा। तो they are very conscious of their efforts and they know what they are doing and they know that they are important and they are important interventions that they are making. तो ये uh, समझना बहुत जरूरी है पुनर्जागरण के संदर्भ में। इसके पश्चात ह्यूमनिज्म, और ह्यूमनिज्म का जैसे मैंने आपको कहा कि अक्सर हाँ जो school book text school text bookish understanding हमारी होती है Renaissance की, कि it is essentially about humanism, यानी human beings are at the centre of focus of the entire activities around Renaissance. तो यह समझ पहले बनी हुई थी इतिहासकारों में कि ह्यूमनिज्म जो है, या आप कह सकते हैं कि Renaissance संस्कृति के उस कालखंड को उद्धृत करता है या हमें उस कालखंड के बारे में बताता है जब मनुष्य का ध्यान भगवान या गॉड या डिवाइन एस्पेक्ट से हटकर मनुष्य पर केंद्रित हो गया और ऐसा माना जाने लगा कि man is the best creation of God. और जब when when it was realised कि man is the best creation of of God, तो केंद्र में मनुष्य आ गया, न कि भगवान। और ऐसी अवस्था में आप देखेंगे कि जो जो समझ बनी वो Renaissance ह्यूमनिज्म की बनी, पर आगे हम लोग देखेंगे कि Renaissance is much much more than humanism. तो ह्यूमनिज्म के परे भी Renaissance है। और अंतिम जो बिंदु है वो स्कॉलिस्टिसिज्म का है। स्कॉलिस्टिसिज्म Renaissance के या पुनर्जागरण के जस्ट पहले का जो काल है, कालखंड है, बारहवीं तेरहवीं शताब्दी, चौदहवीं शताब्दी के समय का जो पढ़ने की रुचि थी लोगों की, और किस तरह से वो, ऐसा नहीं था कि वो अतीत के ग्रंथों को नहीं पढ़ रहे थे, पढ़ रहे थे, बिल्कुल अरिस्टोटल को पढ़ रहे थे, लेकिन जो उसका फोकस था वो काफी इंडिविजुअलाइज्ड था। There was no civic element associated with it. तो वो पढ़ने के कारण उसे पढ़ रहे थे, एक एकेडमिक रीजन से पढ़ रहे थे। उसका जो सोशल स्पिन ऑफ होता है या उसका कल्चरल स्पिन ऑफ होता है वो संभवतः नहीं हो रहा था। परंतु रेनेसा के जो स्कॉलर्स हैं, जब वो एंटिक्विटी के टेक्स्ट्स को पढ़ रहे थे, अतीत के ग्रंथों को पढ़ रहे थे या उसके कलाकृतियों को समझ रहे थे, तो वो उसे पुनर्जीवित करना चाहते थे, वो अपने सिविक लाइफ में उसे जीना चाहते थे। तो ओरिजिनल लैंग्वेज में, ओरिजिनल ग्रीक लैंग्वेज में उसको पढ़ने की कोशिश की गई और उसके कारण कई परिवर्तन आने लगे। उसके कारण कई उसके सोशल और कल्चरल स्पिन ऑफ्स हुए, जिसका काफी रोल रहा है आधुनिकता को शुरू करने के लिए। तो ये मोटी समझ जो रेनेसां की है, हम इन बिंदुओं से बना सकते हैं। धन्यवाद।